हेलो हेलो डियर स्टूडेंट्स, अभी हम कर रहे हैं six class N C E R T math chapter number eight decimals chapter का नाम है और इस चैप्टर का एग्जाम्पल नंबर फोर कर रहे हैं हम। क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में, जरा ध्यान से देखिए, समझिए। Rahul bought four K G ninety gram of apples, two K G sixty gram of grapes and five K G three hundred gram of mangoes. Rahul ने इतना तो एप्पल्स खरीदे, इतने ग्रेप्स खरीदे और इतनी क्वांटिटी का जो के आम खरीदे। अब आपको क्या बताना है, find the total weight of all the fruits he bought. उसने टोटल कितनी वेट का फ्रूट है वो खरीदा है। सिंपल है, सबकी एडिशन हो जाएगी। लिखेंगे कैसे, स्टेटमेंट क्या होगी, स्टेटमेंट मैंने लिख दी है जो कि यहीं से देख करके लिखी है। Rahul bought apples, Rahul bought grapes, he bought mangoes, total weight of the fruits, ये यहाँ से ले लिया मैंने, ही बोट। अब वो बस जो नंबर्स है वो लिख देते हैं। याद रखिएगा दो डिजिट है तो इसको हम लिखेंगे जीरो एक पहले, क्योंकि तीन डिजिट लिखनी है ग्राम वाले के अंदर। Four K G zero nine zero, two K G sixty gram, तो इसको भी जीरो सिक्स जीरो लिखेंगे। Five K G three hundred gram, तो ये वैसे का वैसा ही लिख दिया, इसमें कोई जीरो लिखने की जरूरत नहीं पड़ी। ठीक है, अब इसकी ये होगी एडिशन, टोटल निकालना है तो एडिशन होगी zero nine six fifteen five one गई कैरी वन थ्री फोर, फिर four two six five eleven, तो इलेवन का इलेवन लिख दिया, आगे कोई भी नहीं है डिजिट, तो डेसिमल के अंदर ये आपका आंसर हो गया। ठीक है, और इसको ऐसे भी लिख देते हैं eleven K G four hundred fifty gram. ये आप जो ठीक लगे, जो टीचर कहे वो सही होगा, वो कर दीजिएगा। बाकी आप डेसिमल में लिख दीजिए, ये भी लिख दीजिए, ताकि कोई चांस ही ना मिले चेकर को कि वो आपके मार्क्स काटे। होप सो आपको अच्छे समझ में आ गया है। ऐसे प्रैक्टिस आपने करनी है रफ नोटबुक में, फेयर नोटबुक में, बिना देखे आपने करना है। अगर ये आपका एच डब्ल्यू है तो ज़्यादा से ज़्यादा असाइनमेंट्स हर सब्जेक्ट के आपने करने हैं। ठीक।